आठवी पास, तसवी पास, बारवी पास, ग्रेजुएट, सब के लिए दोस्तों वेकेंजी लेकर आया हूँ, जी आपने सही सुना, अगर आप फ्रेशर्स हैं, एक्स्पिरेंस हैं, आपके लिए भी गोल्डर पोर्चुटी लेकर आया हूँ, तो जै हिंद प्यारे दोस्तो आठवी पास, दसवी पास, बाररवी पास, सब के लिए गोल्डर पोर्चुटी लेके आया हूँ, कैसे कैसे एप्लाई करना है, क्या प्रोपर फोर्ट रहने वाला है। तो आजगी एस वुडियो में बात करेंगे, कुछ चुनिंडा तोर्शों के बार teenage को लिएक करो, subscribe ल 10 बारे में जिसमें기에 मागभाग गया है गैरेंबे monkeys पोष्ट यह दो साल होना चाहिए 35 साल उमन होनी चाहिए सेल्ली की बात करते हैं तो 15 स्कूरिभ के बिचक आःग के अगली सीसाई रूपर प्रमंद के साफ आपको सहली मिलेगी अगली post की बात करता है multi-tasking staff की post है जिसमें 10th pass नहीं 12th pass महा गया है ध्यान से समझना दोस्तो multi-tasking staff की जो post उसमें 12th pass महा गया है 30 साल एज होनी चाहिए और 15 से और 25,000 के बीच ही आपकी salary रहेगी अगली post main post है दोस्तों इसी जो समझना data entry operator पोस्त का नाम है data entry operator इसमें graduate महा गया है लेकिन उसके साथ-साथ एक साल का आपके पास diploma course होना चाहिए जो की होना चाहिए computer का ही दोस्तों 30 साल एज होनी चाहिए 15-25 दोस्तों आपको salary मिलेगी बात करते हैं apply कैसे करना और apply करने के कितने रुपे चार्जिस देने होंगे तो general OBC वालों को देने होंगे 880 रुपे SCS के अंडेरते को देने होंगे 531 रुपे दोस्तों apply करने का जो process रहेगा वो रहेगा online आपको directly जाना है apply करना है All India Institute of Ayurveda में आपकी place of posting रहेगी जिसमें All India Candid apply कर सकते हैं दोस्तों और पूरा process online apply करने का ही है जब आप विलाए करते हैं तो उसका printout रख लेना for future reference के लिए last year की बात करते हो 5 October 2022 से पहले-पहले आपको apply करना होगा तो वीडियो कैसे लेगे आपको मैंने सुसन में जुरूर बता सकते हैं Thank you so much दोस्तो for watching my videos